प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के Man Ki Baat कार्यक्रम में 36 जो छात्र छात्राएं हैं वो शामिल नहीं हो। उसके बाद PGI Chandigarh के जो नर्सिंग इंस्टीट्यूट ने बड़ी कार्रवाई की है, उस कार्रवाई के मुताबिक एक हफ्ते तक तमाम जो छात्र छात्राएं हैं hostel से बाहर नहीं निकल सकती हैं। ये मामला सुर्खियों में बना हुआ है। और मामला क्या है, आप जानते हैं कि पिछले ही महीने में प्रधानमंत्री का सौवां संस्करण आया था Man Ki Baat का, जिसको लेकर भाजपा के नेताओं ने भरपूर तैयारियां की थी और बूथ स्तर पर कहा था इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए हम जन जन तक पहुंचेंगे। और ये भी कहा था कि आम लोगों का सहयोग जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मिल रहा है, जिसके बाद सौवां संस्करण जो है वो पूरे देश के समक्ष आया। प्रधानमंत्री प्रेरित कर रहे हैं और जो लोग उपलब्धियां हासिल करते हैं उनको भी कहीं ना कहीं प्रोत्साहित करने का काम प्रधानमंत्री करते हैं। लेकिन ये मामला इस प्रकार रहा कि पहले आदेश जारी किया गया PGI Chandigarh की तरफ से कि देखिए प्रधानमंत्री का सौवां संस्करण यानी हंड्रेड एपिसोड आने वाला है, इसके लिए हर एक छात्र छात्रा को उपस्थित रहना है, यानी कि आपको प्रेजेंट रहना है उस कार्यक्रम में जो स्पेशल प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया था। और तैयारियां जिस तरह से मैंने कहा कि जिला स्तर पर भी हुई, बूथ स्तर पर भी हुई और लगातार शिक्षण संस्थान में भी इसमें हामी भरी कि देखिए देश के प्रधानमंत्री हैं और उनकी Man Ki Baat को सुनते हैं। तो वहां पर लगभग 36 छात्र छात्राएं जो हैं वो मौजूद नहीं थे, यानी कि 8 जो फर्स्ट ईयर के हैं और 28 जो है थर्ड ईयर के हैं। अब इसके बाद क्या था, अब उनको ये कहा गया है कि बड़ी कार्रवाई से आपको जूझना पड़ेगा, आप जो है hostel से एक हफ्ते तक बाहर नहीं निकल सकते हैं। ये बहुत बड़ा मामला है कि प्रधानमंत्री की Man Ki Baat कार्यक्रम में अनुपस्थित होना, यानी कि उपस्थित नहीं होना, और उसके बाद इस प्रकार की कार्रवाई, ये बहुत बड़े सवाल यहाँ पर पैदा करता है। अब यहाँ पर PGI Chandigarh का प्रशासन ये कहता है कि देखिए ये स्पेशल प्रोग्राम था, पहले ही आदेश जारी किया गया था कि कार्रवाई होगी और उसी के तहत कार्रवाई हुई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार अंगदान की भी बात करते हैं। प्रधानमंत्री ने जो एक संस्करण में बातचीत की थी कि अंगदान जो है कितना महत्वपूर्ण है और कुछ सर्जरीज की भी बात करते हैं, तो वो PGI Chandigarh के तहत ही हुई थी और इस नर्सिंग इंस्टीट्यूट के तहत हुई थी, जो एक तरह से प्रोत्साहित करने वाला था। और ये भी कहा कि प्रधानमंत्री जो भी कहते हैं वो भलाई के लिए कहते हैं। प्रधानमंत्री अगर मन की बात करते हैं तो उपलब्धियों की बात करते हैं और सिखाकर ही कुछ जाते हैं। लेकिन PGI Chandigarh के जो नर्सिंग इंस्टीट्यूट का इस तरह से रवैया कि लगभग 36 छात्रों को ये सजा मिली है कि आप hostel से बाहर नहीं निकल सकते हैं क्योंकि आपने प्रधानमंत्री के मन की बात नहीं सुनी है, आपने उस कार्यक्रम में भागीदारी नहीं ली है। ये बहुत बड़ा सवाल यहाँ पर पैदा करता है। अगर हम युवा कांग्रेस की बात करें तो युवा कांग्रेस भी हमलावर हो चुकी है और युवा कांग्रेस ने कहा है देखिए तानाशाही की तो इंतहा हो गई, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार Man Ki Baat कर कर लोगों तक अपने मन की बात पहुंचाते हैं, तो वहीं प्रधानमंत्री को बेरोजगार युवाओं के मन की बात भी सुननी चाहिए, यानी कि अब आम जनता की मन की बात भी सुननी चाहिए। प्रधानमंत्री को महंगाई से त्रस्त जनता की बात भी सुननी चाहिए। प्रधानमंत्री को उन लोगों तक पहुंचना चाहिए जिन तक सरकार की योजनाओं का लाभ नहीं पहुंचा है। यानी कि आम जनता की Man Ki Baat कौन सुनेगा, ये बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है। लेकिन प्रधानमंत्री के Man Ki Baat नहीं सुनी तो 36 छात्र छात्राओं को बड़ी कार्रवाई से गुजरना पड़ रहा है। और ये कार्रवाई चंडीगढ़ में हुई है, PGI Chandigarh के जो इंस्टीट्यूट में नर्सिंग की पढ़ाई करवाई जाती है वहां पर। सवाल बहुत ज्यादा पैदा होते हैं, क्या जनता के Man Ki Baat प्रधानमंत्री सुनेंगे, क्या जम्मू कश्मीर के Man Ki Baat प्रधानमंत्री सुनेंगे, और क्या बेरोजगार युवाओं के Man Ki Baat सुनेंगे? और जो हालात इस समय देश में उपजे हैं, आम लोग क्या चाहते हैं, क्या वो Man Ki Baat प्रधानमंत्री सुनेंगे? ये बड़ा प्रश्न है, क्योंकि छत्तीस छात्र छात्राओं पर यह कार्रवाई बहुत से सवाल खड़ा करती है।